नमस्कार दोस्तों, digital Kheti चैनल में फिर से आपका स्वागत है और हम हाजिर हैं एक नई वीडियो के साथ जो आपको खेती बाड़ी के बारे में जानकारी देगी। इससे पहले मैं आप सभी लोगों से निवेदन करना चाहता हूं कि जिन मेरे भाइयों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है उन सभी से निवेदन है कि चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें, ताकि हम खेती बाड़ी और सरकार की जो भी खेती के बारे में योजनाएं उनके बारे में हम आपको समय समय पर जानकारी देते रहें। और जिनके लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दिया उनको बहुत बहुत धन्यवाद। आशा करता हूं कि उनका सहयोग आगे भी बना रहेगा। तो अब हाजिर है एक नई वीडियो के साथ जो आपको खेतीबाड़ी के बारे में जानकारी देगी। ये एक बहुत ही आवश्यक किसानों के लिए सूचना है खाद के बारे में, जिसके बारे में आज मैं बात करना चाहता हूँ। इसमें क्या किया गया है कि उर्वरक खरीदने के लिए किसानों के लिए एक नई व्यवस्था की गई है। हम सभी जानते हैं कि उर्वरक किसानों के लिए एक मुख्य आदान है खेती के लिए, और सभी किसान भाई लगभग अपनी खेती में रासायनिक उर्वरकों का प्रयोग कर रहे हैं। लेकिन उनके साथ दिक्कत क्या हो रही है कि सही उर्वरक और उचित दर पर उनको मिलना थोड़ा मुश्किल होता जा रहा है। इसीलिए उनके लिए एक व्यवस्था की गई है जिसके बारे में आज हम बात करना चाहते हैं। ये नई व्यवस्था है, इसमें किसानों के लिए एक नई सुविधा दी गई है ताकि किसानों को खाद खरीदने में दिक्कत ना हो और वो अपनी खेती को अच्छे से कर सकें। इसमें क्या किया गया है, इसमें किसानों को खाद वितरण की व्यवस्था आधार कार्ड के माध्यम से की गई है। यानी कि जो भी किसान भाई हैं अपने, अब उनको जो खाद मिलेगा वो आधार कार्ड के माध्यम से मिलेगा। इसमें किसानों को अपने हिसाब से खाद खरीदने के लिए व्यापारी या संस्था का चुनाव करने की सुविधा रहेगी और दूसरा, किसानों को सही व उचित दर पर खाद मिलेगा, इसलिए यह किसानों को नई व्यवस्था की गई है। आधार से खाद, ये एक पेपर की कटिंग है जिसमें भी बताया गया है कि किसानों को खाद कैसे मिलेगा और क्या व्यवस्था सरकार ने की है खाद खरीदने के लिए, ताकि वो खाद को अच्छी तरह खरीद सकें, समय पर खरीद सकें। इसमें क्या रहेगा नई व्यवस्था में कि जो भी अपना खाद है वो POS machine के माध्यम से खरीदा जाएगा। POS machine, इसमें क्या रहता है, ये जो POS machine है वो सभी खाद विक्रेताओं को दी जाएगी। दूसरा, इसमें किसानों को आधार कार्ड को मशीन से लिंक करवाना पड़ेगा। जिस भी वो डीलर से, खाद विक्रेता से या संस्था से खाद खरीदते हैं उसको POS के माध्यम से उस किसान को अपना आधार कार्ड लिंक करवाना पड़ेगा। इसलिए किसानों के पास आधार कार्ड होना बहुत ज़रूरी है और जिन भी किसान भाइयों के पास आधार कार्ड नहीं है वो सभी अपना आधार कार्ड बनवा सकते हैं ताकि उनको बाद में खाद खरीदने में दिक्कत ना हो। POS machine, इस नई व्यवस्था में क्या होगा कि POS मशीनों के माध्यम से खाद खरीदने के लिए मशीन पर किसानों को अंगूठा लगाना पड़ेगा, तभी किसान भाइयों को खाद मिलेगा। अंगूठा मिलते ही मशीन से पर्ची निकलेगी। इसके बाद किसानों को खाद का भुगतान करना है। उसमें पर्ची में लिखा भी रहेगा कितनी क्वांटिटी, कौन सा खाद उन्होंने खरीदा है। ये एक खाद कंपनी की कटिंग है, उसमें भी ये किसानों को बताया गया है कि खाद अब कैसे POS machine के माध्यम से, आधार कार्ड के माध्यम से खरीदा जाएगा, ऐसा उन्होंने इसमें जानकारी दी है। तैयारी खाद की, चूँकि सिस्टम नया है तो थोड़ा सा सब लोग अनजान है इसके बारे में, तो इसलिए सरकार ने क्या व्यवस्था की है, इसमें जितने भी खाद विक्रेता हैं, किसान हैं या कृषि अधिकारी हैं जो खेती से जुड़े हुए हैं, किसान से जुड़े हुए हैं, उन सबको प्रशिक्षण दिया जाएगा कि किसान को कैसे POS machine को ऑपरेट करना है, डीलर को कैसे ऑपरेट करना है, किसान उनको कैसे अंगूठा लगाएगा, कैसे पर्ची निकलेगी, ये सब के बारे में उनको प्रशिक्षण दिया जाएगा। और जो भी खाद वितरण का कार्य व जो तैयारी है वो कलेक्टर महोदय की देखरेख में होगा। जो ये नया सिस्टम है पूरा उसको कलेक्टर महोदय साहब ट्रैक करेंगे। दूसरा क्या रहेगा इसमें खास चीज़ की जो भी खाद विक्रेता है उनको POS machine खाद कंपनी उपलब्ध कराएगी, इसलिए उनको POS machine खरीदने की जरूरत भी नहीं रहेगी, वो कंपनी उनको उपलब्ध कराएगी। और ये जो नई व्यवस्था है कि POS के मशीन से आधार कार्ड के माध्यम से लिंक करवा के खाद खरीदने की जो नई व्यवस्था है, वो ये नई व्यवस्था अभी आपको अगले महीने 1 जून 2017 से लागू हो जाएगी। इसलिए किसान भाई ध्यान रखें। खाद की DBT, इसमें होगा क्या कि जो भी किसान भाई खाद खरीदना चाह रहे हैं तो उनको खाद विक्रेता को खाद का पूरा पैसा देना पड़ेगा। और जो भी खाद पर अनुदान मिलता है, जो भी DAP, urea, super phosphate या जो अन्य खाद है उन पर जो भी अनुदान मिलता है वो किसान के खाते में सीधा आएगा। इसलिए किसान के पास आधार कार्ड के साथ साथ बैंक में खाता भी होना जरूरी है। कभी कभी क्या होता है कि किसान का खाता काफ़ी दिन से इस्तेमाल ना करने के कारण बंद हो जाता है, इसलिए सभी किसानों से निवेदन है कि वो अपने खाते को देख लें कि वो चालू हो और उनके पास आधार कार्ड भी हो। DBT का आखिर मतलब क्या होता है? DBT का मतलब होता है कि जो भी DBT को अगर बोलेंगे अपन डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर, यानी कि जो भी अनुदान सरकार की तरफ से किसान भाइयों को मिलता है वो सीधा उनके खाते में ट्रांसफर होना है। जैसे आप लोगों को मालूम है, जो भी किसान भाइयों के पास गैस कनेक्शन है उनको मालूम है कि वो पूरा पैसा दे के गैस का सिलेंडर खरीदते हैं और बाद में जो भी अनुदान होता है उस गैस पे वो उनके खाते में आता है। तो इसलिए ये इसको हम DBT योजना बोलते हैं। ये अखबार की कटिंग के माध्यम से भी समझाया गया है कि अब घरेलू सिलेंडर की तरह ही खाद पर भी सब्सिडी मिलेगी। जैसे सब्सिडी घरेलू सिलेंडर पर मिलती है वैसे ही खाद पर सब्सिडी मिलेगी। इससे किसानों को लाभ क्या होगा?
पहले क्या था कि सरकार के पास खाद की कितनी ज़रूरत है, किसान को कितना खाद लगता है रबी में, खरीफ में, जायद में, तो उनके पास कोई सिस्टम नहीं था ट्रैक करने का कि किसान को कितने खाद की ज़रूरत है। तो उसको ट्रैक करना आसान हो जाएगा क्योंकि आधार कार्ड के माध्यम से खरीदा जाएगा, POS के मशीन के माध्यम से खरीदा जाएगा जो कि ऑनलाइन रहेगी। तो एक वेबसाइट पे सरकार के पास वो योजना तुरंत जानकारी जाती रहेगी। दूसरा क्या होगा कि किसानों को सही खाद मिलेगा, कभी कभी किसानों को नकली खाद मिलता है। दूसरा, उचित दर पर खाद मिलेगा। कभी कभी किसानों को मालूम है कि खाद के रेट बहुत बढ़ जाते हैं, DAP और यूरिया में अक्सर हमने ऐसा देखा है, तो उसमें उचित दर पर उनको खाद मिलेगा। दूसरा क्या होगा कि खाद समय पर मिलेगा और जितनी मात्रा को किसान चाह रहा है उतना खाद उसको आसानी से मिल जाएगा। और भी किसानों को इससे लाभ होगा, खाद की कालाबाजारी रुकेगी। और जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि जो अनुदान है, खाद पर जो मिलने वाला अनुदान है वो किसानों को सीधे उनके खाते में आएगा। पहले क्या रहता था कि जब किसान खाद खरीदता था तो उसको अनुदान उसमें कम हो जाता था, तो खाद सस्ता मिलता था। लेकिन और जो अनुदान था खाद पे सब्सिडी, वो उनके कंपनी वालों को सीधे उनके खाते में जाती थी। लेकिन अभी से सरकार ने क्या कर दिया है कि किसानों को अभी पूरा पैसा देके खाद खरीदना है और जो भी उस पर छूट है वो उनके खाते में जाएगी। विक्रेता खाद का जरूरत से ज़्यादा भंडारण नहीं कर सकेगा, ये इसमें सुविधा रहेगी। आधार से लिंक, जैसा कि आप कटिंग से भी देख सकते हैं, यूरिया के लिए जून से आधार अनिवार्य है। यानी कि क्या होगा कि जब आधार से लिंक हो जाएगा खाद खरीदना तो केवल खाद किसानों को ही मिलेगा। अभी आप उन सब लोगों को मालूम है कि खाद का बहुत सारे लोग दुरुपयोग करते हैं, बहुत सारी मिलावटी चीज़ें मिलाते हैं, बनाते हैं, नकली चीज़ें बनाते हैं, तो वो सब में उसका उपयोग रुक जाएगा और केवल किसान को ही खाद मिलेगा। इसलिए कभी भी खाद की किसान को दिक्कत नहीं आएगी। नहीं तो अक्सर ये होता रहता है कि खाद पूरी मात्रा जितना क्वांटिटी वो चाहता है उतना मिलता ही नहीं है। किसान, इस नई व्यवस्था से न केवल किसानों को लाभ होगा बल्कि उनको खेती भी बल्कि वो लोग खेती भी अच्छे से कर पाएंगे, क्योंकि खाद उचित दर पर मिलेगा, उचित मात्रा में मिलेगा, जितनी क्वांटिटी उनको चाहिए उतना मिलेगा। और ये व्यवस्था बहुत ही उपयोगी और बहुत ही आसान है। ऐसा नहीं है कि ये नई व्यवस्था है तो कुछ दिक्कत आएगी, इसमें बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आनी। ये बहुत ही सरल और बहुत ही उपयोगी व्यवस्था है सरकार की तरफ से किसान भाइयों के लिए। किसान की तैयारी, इसलिए सभी किसान भाइयों से निवेदन है कि जो खाद के लिए जो नई व्यवस्था की गई है उसका वो लाभ लें और खेती को लाभ का धंधा बनाएं। इस योजना का उद्देश्य यही है कि किसानों को खेती से ज़्यादा से ज़्यादा लाभ हो, ताकि उनके आर्थिक और सामाजिक स्तर में सुधार हो और वो आराम से अपना जीवन यापन कर सकें।
मेरे चैनल का नाम है दोस्तों digital Kheti. आप सभी से निवेदन है कि इस चैनल को आप सब्सक्राइब करें ताकि आपको जो भी हम खेती बाड़ी के बारे में या सरकारी योजना के बारे में वीडियो बनाते हैं उसकी जानकारी आपको मिल जाए। आप इसको शेयर करें आपके दोस्तों में ताकि ये जानकारी ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सके। वीडियो को पसंद करें, लाइक करें और जो भी आप कुछ पूछना चाहते हैं, आपकी कोई शंका या कोई प्रश्न है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर भी सकते हैं, तो मैं उसका उत्तर आपको दे दूंगा। इसलिए सभी से निवेदन है कि इसको सब्सक्राइब करना ना भूलें और जिन लोगों ने सब्सक्राइब कर दिया उनको मैं बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं और उनके सहयोग की मैं आशा रखता हूं। धन्यवाद दोस्तों, thanks. Keep watching digital Kheti, देखते रहिए digital Kheti. धन्यवाद, गुड बाय।